ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। पहले तो कोरोना महामारी का डर, लॉकडाउन से अभी भी मिली कुछ राहत और फिर से बारिश का पानी BELGAUM वालों के लिए परेशानी का सबब बनता जा रहा है। जब दौर कोरोना का है तो पहले इस पर ही बात करते हैं। आज फिर पॉजिटिव मरीजों का धमाका रहा। आज सिर्फ एक ही दिन में 50 से भी ज्यादा पॉजिटिव मरीज पाए गए हैं। अहम बात यह है कि तकरीबन महाराष्ट्र, दिल्ली, गुजरात रिटर्न है। इससे एक बार फिर साबित हुआ है कि पॉजिटिव मरीज बाहर से ही दाखिल हो रहे हैं और इन 50 मरीजों के साथ BELGAUM ने डबल सेंचुरी यानी 200 का आंकड़ा पार किया हुआ है। आज रियासत में 388 पॉजिटिव पाए गए तो कुल 3800 के करीब आंकड़ा पहुंचा हुआ है। कोरोना वायरस ने अब देहात का रुख किया हुआ नजर आ रहा है। खास बात है कि BELGAUM शहर के अतराफ में कोरोना वायरस पहुंचा हुआ है। BELGAUM तालुका के शुमाली इलाकों में बसे अतवाड़, सुड़गांव, उचगांव, सावगांव तो जुनूब में मुतगा, सांबरा, बाड़ीकुंदरी में बड़ी तादाद में पॉजिटिव पाए गए। सिर्फ यमकनमर्डी में ही 26 पॉजिटिव पाए गए तो दिगर BELGAUM तालुका के गांव में 22 पॉजिटिव पाए गए। धुआंधार बारिश का अंदेशा, कोरोना का बढ़ता कहर, आखिर इंसानों का किस कदर इम्तिहान लेने वाला, इसका अंदाजा बड़ा मुश्किल है। पर हमेशा की तरह सच्चाई यह है कि अक्सर कुदरती कहर की कीमत भी सिर्फ गरीब को ही चुकानी पड़ती है। इसी दौरान थोड़ा सियासी खबर की तरफ भी एक नजर करते हैं। हमेशा की तरह फिर एक बार BELGAUM जिले वजीर यानी कि डिस्ट्रिक्ट मिनिस्टर के तौर पर जनाब रमेश जारकीहोली को मुंतखब किया गया। वाज़ेह रहे कि यह खासियत रही कि जनाब रमेश जारकीहोली जब कांग्रेस हुकूमत थी तब भी जिला वजीर के अहदे पर फाइज थे और जब कांग्रेस की हुकूमत गई और भाजपा की हुकूमत आई पर वजारत रमेश जारकीहोली के पास ही रही। कहने का मतलब यह है कि कोई भी हुकूमत हो, यहाँ के वजीर तो जारकीहोली ही रहेंगे, ऐसा शायद पैगाम शायद उन्होंने दिया हो। वाज़ेह रहे कि कांग्रेस जेडीएस हुकूमत को गिराने में रमेश जारकीहोली का अहम किरदार रहा, जिसका ख्याल रखते हुए इन्हें वजारत से नवाजा गया हो, ऐसा कयास भी लगाया जा रहा है। जहां उमेश कत्ती ने 25 रुकन अपने पास होने की खबर को फैलाया था, तो रमेश जारकीहोली ने भी अपने पास दिगर 20 एमएलए अपने राब्ते में होने की, यानी कि कांग्रेस एमएलए अपने राब्ते में होने की खबर से सियासी गलियारों में हलचल पैदा की थी। BELGAUM में सिर्फ एक ही दिन के बारिश ने यह इशारा दिया कि मुसीबत आने वाली है। सड़कों गलियों में बारिश के पानी से अवाम बेहाल होती दिखाई दे रही है। पहले तो पिछले साल बाढ़ जैसे हालात ने न सिर्फ बेलगाम शहर बल्कि अतराफ के गांव में भी कहर बरपा किया था। कई गांव पानी में डूब चुके थे। हुकूमत की जानिब से ऐलानात बहुत किए जाते हैं पर मिलता बहुत कम है। कुछ लोग सियासी रसूख इस्तेमाल करके इसमें भी पैसे ऐंठ लेते हैं। कुछ लोगों के लिए बाढ़, जलजला, कोरोना में भी अपना मुफाद हासिल करते रहते तो बेचारे कुछ लोग अपना सब कुछ लगाकर खिदमत खल्क कर आखिरत का सरमाया भी बनाते रहते हैं। पिछले साल बाढ़ से हजारों मकानात गिरे थे, इन्हें अभी तक राहत की रकम हाथ नहीं लगी है। गोकाक, हुक्केरी, बेलगाम के कई गांव पानी में डूब चुके थे। अब जब हुकूमत की जानिब से यह कहा जा रहा है कि पिछले साल के मुकाबले में इस साल बारिश और ज्यादा होगी, इसका मतलब क्या हुकूमत आने वाली कुदरती मुसीबत के लिए तैयार है? बेलगाम इंतजामिया ने एनडीआरएफ की टीम को पहले ही बुला लिया है, पर क्या बचाव दल को बुलाने से जिम्मेदारी खत्म होती है? सवाल हजारों हैं पर जवाब एक भी नहीं है। लाखों करोड़ों के राहत पैकेजेस का ऐलान किया जाता है, पर क्या उस गरीब तक पहुंचता है? गरीब को राशन कार्ड तक बनाने का मालूम नहीं रहता, पर नीले राशन कार्ड के लिए पैसे अलग, पीले राशन कार्ड के लिए पैसे अलग देने पड़ते हैं। राशन में मिलने वाला अनाज भी बेचा जाता है। ऊपर से नीचे तक सभी अफसर मलिदा खाते रहते हैं। और यह सच्चाई है कि जब तक गरीब के मुंह के लुकमे नहीं छीने जाते, अमीर अफसरों की अय्याशियां मुकम्मल नहीं होती। अगर हर चीज गरीब तक पहुंचने लगे तो फिर हेरा फेरी की जरूरत ही क्या है? गरीबों के ढहते मकानों की दीवारों में भी एजेंट अपना कमीशन खाते रहते हैं। भ्रष्टाचार की दीमक मुल्क में इस कदर बच चुकी है जिसकी कीमत सिर्फ गरीब को ही चुकानी पड़ती है। सड़क पर सब्जी बेचने वाले, गाड़ियों पर फल फ्रूट बेचने का बेचकर गुजारा करने वाले हजारों लोग हैं जिनसे हजारों घरों में चूल्हा जलता है। पर जब इन मिट्टी के घरों में पानी दाखिल होता है तो चूल्हा जलना तो दूर की बात, चारों तरफ पानी से घिरने के बावजूद भी पीने के लिए पानी मयस्सर नहीं होता। सरकारी मदद आने से पहले समाजी खिदमात को अंजाम देने वाली तंजीमों के अफराद घरों तक पहुंचकर मदद करते रहते हैं। लेकिन सबसे बड़ी जिम्मेदारी अब हुकूमत सरकार की है। अब तक जो हुआ सो हुआ, क्योंकि मुसीबतें खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। बेलगाम शहर में भी निचले इलाकों में पानी बहुत जल्दी भर जाता है। बेलगाम कॉरपोरेशन कुछ जगह पर कामों को अंजाम तो दे रही है, पर यह काफी नहीं है। हर महाज पर आवाम की मुसीबतों को कैसे हल किया जा सकता है, इसका मुआयना करें। कहाँ कितनी जगहों पर राहत कैंप लगाए जा सकते हैं। खाने पीने के साथ ओढ़ना बिछोने का भी इंतजाम अभी से किया जाए। जो कमी पिछली मर्तबा रही उसे मद्देनजर रखते हुए अब तमाम गलतियों को सुधारने की जरूरत है। मानसून केरला तक पहुंच चुका है। बेलगाम में सिर्फ एक ही दिन की बारिश से कई इलाकों में पानी भर गया, दुकानों में तक पानी जाने से नुकसान हुआ। लॉकडाउन से पहले ही मईशत खत्म होने की कगार पर है। अभी तो दुकानों को खोला हुआ था, लाखों का माल दुकानों में यूं ही पड़ा हुआ था। अगर पानी दाखिल होने से नुकसान हो जाता है तो ताजिर कहीं का नहीं रहता। कच्ची सब्जी खरीदने वाले, बेचने वाला कोई नहीं रहता। बारिश का पानी एक और मुसीबत लाने वाला है शहर के, खासकर गांधीनगर, अमन नगर, उज्जवल नगर, पंजी बाबा, वीरभद्र नगर, शाहपुर, वडगांव, अनगुल, जूना बेलगाम और दीगर इलाकों में पानी भरा हुआ था। कर्नाटक और बेलगाम की बाढ़ से इतना नुकसान हुआ था कि मरकजी वजीर निर्मला सीतारामन ने भी बेलगाम का दौरा किया था। कल की बारिश से एक बार फिर वीरभद्र नगर में पानी दाखिल होने का डर अवाम में देखा जा रहा है। लिहाजा आज बेलगाम कॉरपोरेशन में पानी जाने के लिए मौजूदा गटर नालों को वसी किया जाए, इसके लिए मुतालबा पेश किया गया। इसी तरह उज्जवल नगर जमात की तरफ से भी नालों को साफ कर पानी बहने के लिए जगह बनाने का मुतालबा पेश किया गया। जब पहले से ही मुसीबत खतरे का अंदेशा है तो हुकूमत की जिम्मेदारी ज़्यादा होती है कि वह तमाम इलाकों में किसी तरह की परेशानी ना हो, इसका मुकम्मल इंतज़ाम करे, ना कि आखिरी वक्त में हरकत करने का मुजाहरा करे। अब देखना यह है कि बेलगाम इंतज़ामिया कितने तेज़ी से बारिश के मुकाबले की तैयारी करती है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।